Bhopal से बड़ी खबर आ रही है, जहाँ मध्य प्रदेश में एक और जिला बनाया जाएगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इसकी घोषणा की। Maihar को नया जिला बनाए जाने की घोषणा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने की। Jan Ashirwad Yatra रथों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस दौरान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने Maihar को नया नया जिला बनाए जाने की घोषणा की है और मध्य प्रदेश में अब एक और नया जिला बनेगा। आपको बता दें कि इससे पहले भी हाल में एक नया जिला बना, जिसकी घोषणा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने की, और एक और नया जिला बनाया जाएगा। Maihar नया जिला बनेगा मध्य प्रदेश में और इसकी खुद मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने घोषणा की है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने Maihar को नया जिला बनाए जाने की घोषणा की। चुनावी समय में एक बड़ा ऐलान यहां पर किया गया। दरअसल Jan Ashirwad Yatra के रथों को हरी झंडी दिखाकर रवाना करने के लिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान यहां पर पहुंचे थे। Bhopal से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, Maihar जो है अब नया जिला होगा और जिले के तौर पर Maihar को सभी सुविधाएं, सभी फंड्स दिए जाएंगे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने Maihar को नया जिला बनाए जाने को लेकर घोषणा की है। दरअसल यहां विकास रथ को हरी झंडी दिखाकर रवाना करने के लिए पहुंचे थे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और इस बारे में बात करेंगे, हमारे सहयोगी शैलेंद्र हमारे साथ इस वक्त जुड़ रहे हैं। शैलेंद्र, अभी की परिस्थितियों की यदि बात करें तो जिस तरह से अभी एक नया जिला मध्य प्रदेश में बना ही था, एक और नया जिला Maihar को बनाए जाने की तैयारी है। चुनावी समय है, ताबड़तोड़ घोषणाएं शिवराज सिंह चौहान कर रहे हैं, एक और जिला मध्य प्रदेश को मिलने वाला है।
जी देखिए, बिल्कुल आज मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज Bhopal में एक बड़ी घोषणा की है। Maihar जो कि विंध्य में आता है, आज उसको जिला बनाने का उन्होंने घोषणा की है। तो सबसे बड़ी बात है कि दो अभी दो दिन पहले ही वहां पर विंध्य में भाजपा ने अपनी जन आशीर्वाद रथ यात्रा का शुरुआत की थी और उसके बाद से वहां पर लंबे समय से ये विंध्य में मांग उठती रही है कि Maihar को एक जिला बनाया जाना चाहिए। वहां पर बड़ा माई का एक मंदिर है और वो बड़ा प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है, तो कहीं ना कहीं उस जिले में एक बड़ा नया जिला बनने से एक बड़ा फायदा वहाँ की जनता को होगा, क्योंकि अभी वहाँ पर सारी सतना जिला ही होता था, तो एक नया जिला होने से काफ़ी फायदा उस क्षेत्र में मिलना तय है। तो और ये पचपनवा जिला होगा मध्य प्रदेश का, जो कि और पिछले तीन बड़े जिलों की घोषणा सीएम अभी कर चुके हैं।
बिल्कुल, लेकिन शैलेंद्र, चूंकि ये जिस तरह से घोषणाएं हुई हैं, अमल कैसे होगा, क्या इसका क्रियान्वयन होगा, वहां के लोगों को लाभ कैसे मिलेगा, Maihar धाम आने वाले लोगों को कैसे लाभ मिलेगा, क्या सुविधाएं हैं और जिला अलग से बनाने से क्या फायदा?
हाँ देखिए बिल्कुल, अगर हम देखें तो अभी सारा ये जिला बनाने की जो कवायद है कहीं ना कहीं इसको हम राजनीतिक रूप से जोड़कर भी देख सकते हैं, क्योंकि चुनाव बिल्कुल सिर पर है और लगातार जनता की मांग थी कि यहाँ पर एक जिला होना चाहिए। अभी इसके पहले सीएम ने छिंदवाड़ा में पांढुर्णा जिले को की घोषणा की थी, तो उसके बाद वहाँ पर जिलों के बाद वहाँ पर अलग अलग तहसील बनाने की प्रक्रिया भी तेजी से शुरू हो गई है। तो सीएम ने आज घोषणा की तो एक या दो दिन में ही ये सब तस्वीर साफ हो जाएगी कि उस जिले में कितने शहर जुड़ेंगे, उसमें कितनी तहसील होगी और उसका किस तरह से सतना से वो किस तरह कटकर उसका विस्तार होगा। तो ये सब चीज़ें एक या दो दिन में भी प्रशासनिक आदेश के बाद सामने आएगी। अभी सीएम ने आज सुबह घोषणा की है तो निश्चित ही है कि एक या दो दिन लगेंगे, उसके बाद कितनी जनता को इससे फायदा होगा, Maihar की कितनी आबादी इससे जुड़ेगी, कितने जिले, कितनी तहसील, ये सब चीज़ें अब बाद में एक दो दिन में सामने आ पाएगी।
बिल्कुल, और चूँकि चुनावी समय है, इस बारे में चर्चा शैलेंद्र पहले भी हुई थी और ऐसे में चुनावी समय में खुद मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इसका ऐलान कर दिया है, तो इसका लाभ उन्हें मिलेगा या नहीं मिलेगा, जनता कितना समर्थन करेगी, ये तो खैर आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन इस घोषणा के बाद, चूँकि अभी विकास रथ वहां पर रवाना करने के लिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान पहुंचे थे, इस घोषणा के बाद जो भी परिस्थितियां बनेंगी उस पर भी डिटेल्स आपसे लेंगे। कार्यक्रम में क्या कुछ हुआ इसके बारे में भी कोई डिटेल अपने पास?
जी देखिए बिल्कुल, आज जो विकास के रथ हैं जो सीएम ने आज उनको रवाना किया है, जो अलग-अलग जिलों में जा रहे हैं। भाजपा इस चुनाव में विकास को अपना अहम मुद्दा बनाए हुए है, विकास को लेकर बार-बार जनता के बीच जा रही है। तो आज ऐसे सभी जिलों के लिए अलग-अलग विकास रथ आज उन्होंने रवाना किए हैं। तो और उसके अलावा भाजपा की जन आशीर्वाद रथ यात्रा तो चल ही रही है, उसके अलग पांच यात्राएं शुरू हुई है, उसके रथ अलग जा रहे हैं जनता के बीच। आज जहां पर सीएम ने जो मैहर जिले, Maihar को जिला बनाने की घोषणा की है, वहां पर भी एक भाजपा की बड़ी जन आशीर्वाद यात्रा जारी है और वो उसी क्षेत्र से आज और कल गुजरना है, जो कि ये पूरा सत Maihar जिला जिसको टच करेगा। तो कहीं ना कहीं ये एक बड़ा इसका फायदा भाजपा को मिलना तय है।
बिल्कुल शैलेंद्र, ये जो लाभ है वो लोगों को भी मिले और पार्टी को भी क्या मिलेगा इससे तो देखने का विषय होगा ही। साथ ही जो आज विकास रथ रवाना किए गए हैं, आज एक बड़ा कार्यक्रम होना है और जो Jan Ashirwad Yatra भी निकाली जा रही है वो भारतीय जनता पार्टी की कई मायनों में अहम है। मध्य प्रदेश आने वाले हैं, चाणक्य कहे जाते हैं पार्टी के, अमित शाह की भी दौरे को लेकर तैयारियां रही होंगी। हालांकि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी मंच से इस बारे में कहा कि जनता के लिए हम लगातार काम कर रहे हैं, 20 साल से विकास कर रहे हैं और जनता का भी आशीर्वाद वो मांग रहे हैं और सपोर्ट मांग रहे हैं और आगे आने वाले समय में वो सपोर्ट जनता उन्हें किस तरह से देती है ये भी देखने का विषय होगा। लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण है वो जिला बनाकर लोगों को इसका लाभ किस तरह से मिले ये भी कोशिश रहेगी पार्टी की तरफ से या सरकार जो नई घोषणाएं कर रही है उसके क्रियान्वयन को लेकर प्रशासनिक स्तर पर जो समय लगना होगा वो होगा। और बहुत शुक्रिया आपका इस पूरे मामले पर जानकारी देने के लिए शैलेंद्र। फिर डिटेल लेने के लिए आपसे जुड़ेंगे, संपर्क करेंगे और बढ़ते हैं आगे और रुख करेंगे अगली खबर का, जहां दुर्ग से एक बड़ी खबर।